नमस्कार विद्यार्थियों, मैं Dr Kavita Choudhary, सहायक आचार्य भूगोल, श्री राधेश्याम आर मोरारका राजकीय महाविद्यालय झुंझुनू। एमए फाइनल ईयर में इससे पहले की क्लास में हम बात कर रहे थे महासागरीय निक्षेपों के बारे में, जिसमें हमने तीन प्रक, चार प्रकार के महासागरीय निक्षेपों के बारे में बताया। पहले हैं स्थलीय या भूमिज निक्षेप, जिसमें आपने देखा बजरी, रेत, सिल्ट, मृत्तिका, पंख। पंखों को फिर हमने तीन भागों में बांटा, नीली पंख, हरी पंख, लाल पंख। दूसरे हैं ज्वालामुखी पदार्थ तथा निक्षेप। तीसरा है जैविक पदार्थ तथा निक्षेप, जिसमें मुख्य रूप से दो है नेरेटिक निक्षेप, पेलेजिक निक्षेप। पेलेजिक निक्षेप में चूना प्रधान ऊज, टेरापोड ऊज और ग्लोबिजेरिना ऊज, और सिलिका प्रधान ऊज में रेडियोलेरियन ऊज तथा डायटम ऊज। आज हम बात कर रहे हैं सिलिका प्रधान ऊज के बारे में, जिसमें सिलिका अंश की अधिकता के कारण इसे सिलिकायुक्त ऊज कहते हैं। चूने की कमी के कारण यह ऊज जल्दी घुलती नहीं है, अतः ठंडे तथा गर्म दोनों प्रकार के सागरों में अत्यधिक गहराई तक पाई जाती है। इसका उपविभाजन उसमें मिलने वाले जीव विशेष के नाम के आधार पर किया जाता है। जैसे पहला है रेडियोलेरियन ऊज। रेडियोलेरियन ऊज का निर्माण रेडियोलेरिया डायटम तथा फोरामिनिफेर जीवों के अवशेष से होता है। इसमें सिलिका अंश अधिक तथा कैल्शियम कार्बोनेट का अंश कम होता है। दूसरा है डायटम ऊज। डायटम ऊज का निर्माण अत्यधिक अत्यंत सूक्ष्म पौधों के अवशेष से होता है। इसमें मृत्तिका का अंश भी पाया जाता है, जिससे सिलिका का अंश अधिक होता है। कैल्शियम का अंश केवल तीन से तीस प्रतिशत तक ही होता है। स्थल के पास इसका रंग लाल होता है तथा स्थल से दूर इसका रंग पीला या मटमैला होता है। सूखने पर इसका रंग सफ़ेद होता है। डायटम ऊज उच्च अक्षांशों में गहरे सागरीय भागों में पाई जाती है। चौथा जो प्रकार है महासागरीय निक्षेपों का, वह है अकार्बनिक पदार्थ। महासागरीय जल के तापक्रम में परिवर्तन के कारण रासायनिक परिवर्तन होते रहते हैं, जिस कारण कई प्रकार के अकार्बनिक खनिज तथा तत्व महासागरों में जमा हो जाते हैं। इनमें प्रमुख है डोलोमाइट, सिलिका, लोहा, मैंगनीज ऑक्साइड, फॉस्फेट तथा पाइराइट। सागरों में रासायनिक परिवर्तनों के कारण कार्बनिक तथा अकार्बनिक पदार्थों में इतना मिश्रण हो जाता है कि उनमें विभाजन करना कठिन हो जाता है। महासागरीय तली में इन पदार्थों का जमाव अधिक विस्तृत क्षेत्रों में पाया जाता है। यह दो प्रकार के होते हैं। सबसे पहले है लाल मृत्तिका। अकार्बनिक पदार्थ में लाल मृत्तिका सर्वाधिक महत्वपूर्ण होती है, क्योंकि अगाध सागरीय जमावों में यह सबसे अधिक क्षेत्रों में पाई जाती है। इसके निर्माण में एल्यूमिनियम के सिलिकेट तथा लोहे के ऑक्साइड की मात्रा सर्वाधिक होती है। दूसरा है उल्का धूलि। अंतरिक्ष में उल्का पिंडों के आपस में टकराने से कुछ पदार्थ अलग हो जाते हैं तथा उसका कुछ भाग सागर व स्थल पर सूक्ष्म धूल के रूप में गिरता है। उल्का धूल में लौह खनिजों की प्रधानता होती है, जिससे इसका रंग लाल और काला होता है। गहरे सागरों में लाल मृत्तिका के साथ मिली रहती है, इसलिए लाल चिका व उल्का धूल में अंतर करना कठिन होता है। अब हम बात करें यहाँ महासागरीय निक्षेपों के वर्गीकरण के बारे में बात कर चुके हैं। अब हम बात करें वितरण के बारे में। सागरीय नितल में महासागरीय अवसादों का निक्षेप दो प्रकार से होता है। सबसे पहले हम बात करते हैं क्षैतिज वितरण।
तो क्षैतिज वितरण है, स्थलीय पदार्थों का क्षैतिज वितरण महाद्वीपीय मग्न तट के विस्तार पर निर्भर करता है। चौड़े मग्न तटों पर यह निक्षेप अधिक विस्तृत होते हैं। नदियों के मुहानों के निकट भी स्थलीय पदार्थों की अधिकता पाई जाती है। यही कारण है कि उत्तरी अमेरिका के पूर्वी तट, पूर्वी द्वीप समूह, आर्कटिक समुद्र, बंगाल की खाड़ी, पीला सागर आदि के निकट स्थलीय सामग्री के निक्षेप अधिक मिलते हैं। टेरापोड जीव उष्ण समुद्र में, जबकि रेडियोलेरियन उष्ण व शीतोष्ण सागरों में पाया जाता है। डायटम पंख ध्रुवीय सागरों में अधिक मिलते हैं। हिंद महासागर के पूर्वी भाग में लाल चीका, पश्चिम में ग्लोबिजेरिना तथा दक्षिणी भाग में डायटम पंख की अधिकता है। अटलांटिक महासागर में ग्लोबिजेरिना पंख के जमाव सर्वाधिक क्षेत्र पर मिलते हैं, लगभग बत्तीस परसेंट पर। पचास डिग्री से साठ डिग्री अक्षांशों के मध्य ठंडे सागरों में डायटम पंख के निक्षेप अधिक मिलते हैं। महासागरों में टेरापोड के निक्षेप बहुत कम मिलते हैं। अब हम बात कर रहे हैं लंबवत वितरण के बारे में। तो सागरीय निक्षेपों के लंबवत वितरण में एक क्रमबद्धता पाई जाती है। तट के पास स्थलीय सामग्री तथा आगे गहराई में विविध प्रकार के गहरे सागरीय निक्षेप पाए जाते हैं। मोंग हाउस के अनुसार निक्षेपों का लंबवत वितरण निम्न प्रकार से है। सबसे पहले है तटीय निक्षेप। उच्च व निम्न ज्वार रेखा के मध्य बड़े शिलाखंड, कंकड़, रेत आदि के जमाव मिलते हैं। तट के पास बड़े आकार के कण तथा तट से दूर सागरीय जल में महीन कणों का निक्षेप मिलता है। दूसरा है उथले जल के निक्षेप। ये सागरों में 600 मीटर की गहराई लगभग 10 लाख वर्ग मील में फैले हुए हैं। उथले जल के निक्षेप शुष्क रेत के रूप में मिलते हैं, जिसमें प्रवाल के अवशेष, मृत्तिका विभिन्न प्रकार के पंख सम्मिलित हैं। तीसरा है बेथाइल निक्षेप। महाद्वीपीय मग्न ढालों पर पंख व मूँगे के खोल के अवशेष के जमाव पाए जाते हैं, जिन्हें बेथाइल निक्षेप कहते हैं। चौथा है गहरे सागरीय निक्षेप। गहरे मैदान व गर्तों में अधिक सागरीय जमाव पाए जाते हैं, जिसमें विभिन्न प्रकार के जीव तथा वनस्पति के अवशेष सम्मिलित होते हैं, जैसे टेरापोड पॉइंट चार प्रतिशत, ग्लोबिजिरेना तीस परसेंट, डायटम सात परसेंट, रेडियोलेरियन तीन पॉइंट चार परसेंट व लाल मृत्तिका छत्तीस परसेंट क्षेत्र पर विकसित है। कम घुलनशील सिलिका युक्त निक्षेप जैसे डायटम स्पंज समुद्रों में अधिक गहराई पर मिलते हैं तथा लाल मृत्तिका का जमाव महासागरों में सर्वाधिक गहराई पर मिलता है। निष्कर्ष रूप में समुद्री निक्षेपों का वर्गीकरण एक अध्ययन एवं शोध की प्रक्रिया है तथा ये वास्तव में मिश्रित यौगिक है के रूप में नितल पर चारों तरफ से फैले हुए हैं तथा अंतः समुद्री एवं वायुमंडलीय अपरदन के कारकों तथा विभिन्न भौतिक, रासायनिक एवं जैविक क्रियाओं के उत्पाद हैं। खनिज संसाधनों के स्रोत, प्राकृतिक उर्वरक के रूप में प्राप्ति तथा भूगर्भिक एवं जैविक रहस्यों के समाधान के लिए महत्वपूर्ण है। धन्यवाद।